हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मध्य प्रदेश बोर्ड का क्लास टेंथ का विज्ञान या साइंस का जो है सैंपल पेपर 2023-24 के सेशन के लिए, यानी फाइनल एग्जाम में जो आपका पेपर होगा वो किस तरीके का आपका जो है पेपर आने वाला है, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, किस तरीके से आपको अटेम्प्ट करने रहेंगे, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको एमपी बोर्ड के क्लास टेंथ के किसी बाकी सब्जेक्ट के सॉल्यूशन मतलब पेपर एनालिसिस की वीडियो देखने की पेपर किस तरीके का आएगा तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। और अगर आपको जो है ये पेपर्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ में तो गूगल पर जाकर ये नाम सर्च कर लेना cclchapter.com। पहले ही नंबर पे वेबसाइट आएगी, CCL Chapter लिख के सर्च करोगे तो उस पर जो है आपको विजिट करना है, जाना है। उस पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको जो है वहाँ पर से मॉडल पेपर का एक सेक्शन मिलेगा जिसमें से आप एमपी बोर्ड के जो है मॉडल पेपर लेटेस्ट वाले 2024 में जो आएंगे वो डाउनलोड कर सकते हो। मॉडल पेपर सिलेबस के अंदर से सिलेबस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ओल्ड क्वेश्चन पेपर से ओल्ड क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो। और साथ में हमने यहाँ पे कुछ बुक्स के सॉल्यूशंस भी करा रखे हैं क्लास टेंथ के रिगार्डिंग, तो वो भी आप देख सकते हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह भी मिल जाएंगे, एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएंगे। काफ़ी सारी चीज़ें हैं इस वेबसाइट पर, तो विजिट जरूर कर लेना। अब देखते हैं आपका जो है पेपर किस तरीके का रहने वाला है। तो जो है अगर आपने पहले बता देता हूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज और आपके बोर्ड के रिगार्डिंग जो अपडेट्स हैं वो इस चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। अब देखते हैं आपका जो है पेपर किस तरीके का रहने वाला है। पेपर में जो आएंगे आपके टोटल 23 क्वेश्चन आएंगे, 12 पन्नों पे पेपर आएगा, 3 घंटे का टाइम दिया जाएगा और 75 मार्क्स का आपका पेपर रहने वाला है। इसके अंदर जो है आपको यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ पे शब्द सीमा, जब भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करो ध्यान रखना पेपर खोलने से पहले वो देख लेना शब्द सीमा कितनी है। दो नंबर के जितने भी क्वेश्चन है उनमें 30 शब्दों के अंदर उत्तर लिखना है। तीन अंकों के जो है उनमें 75 शब्दों में और चार अंक वाले हैं उनमें 120 शब्दों तक में उत्तर लिखना है आपको। अब एक और चीज़ है जो मस्त है, एक नंबर से पाँच नंबर तक के जितने क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन एक के नंबर के हैं और इन क्वेश्चंस को आपको करना मैंडेटरी है। उसके बाद के जितने क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चंस में आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब वो हम ऑप्शन यानी अल्टरनेट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के साथ एक क्वेश्चन फ्री, ऐसे करके देखने को मिलेगा, जिससे आपको जो है इजी पड़ेगा पेपर को अटेम्प्ट करना और स्कोर को बेटर करना। अब देखते हैं किस तरीके से रहने वाला। जो ये ध्यान रखना एक से पाँच तक जितने क्वेश्चन है ये जो पेपर में से आएगा वो आएगा टोटल तीस नंबर का पोर्शन, बाकी का जो पोर्शन है वो बाकी पचहत्तर नंबर में से घटा लो। अब जो है तीस नंबर में सारे सेक्शन छह छह नंबर के आएंगे। पहला सेक्शन होगा आपका एमसीक्यू बहुविकल्पी प्रश्नों का, जिसके अंदर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको पेपर देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि इंग्लिश इंग्लिश में दे दिया हिंदी वाले परेशान है, नहीं, दोनों का पेपर एक साथ आएगा। हिंदी में भी देंगे वो उसी पेपर को इंग्लिश में भी आपको दिया जाएगा। आपने जो भी मीडियम में पढ़ रहे हो उसी मीडियम में आपको आंसर करना है।
इसमें जो है एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पूरा क्वेश्चन टेपते हैं फिर आंसर लिखते हैं। आपको ऐसा नहीं करना, जैसे तीसरा क्वेश्चन है पहले क्वेश्चन का, तो क्वेश्चन वन और इसका तीसरा क्वेश्चन, ठीक है, इस तरीके से लिखो। और आंसर जो है मान लो फ्रॉम मास्टर ग्लैंड किसको कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड को कहते हैं, तो हमारा जो है बी पिट्यूटरी ग्लैंड, इस ऐसे नाम लिख देना, बस उतने से में आपका काम चल जाएगा, उससे ज़्यादा लिखने की एमसीक्यूज के अंदर जरूरत नहीं है। या इवन बाकी वन मार्क्स के क्वेश्चन उनमें भी ऐसा ही है। तो इसको जो है आप प्रैक्टिस जरूर कर लेना वेबसाइट से डाउनलोड करके, इनमें से क्वेश्चंस आपको फाइनल एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। बाकी मैंने बुक्स के सॉल्यूशन जो ऐड कर रखे हैं उनके साथ में एमसीक्यू और बाकी क्वेश्चंस ऐड कर रखे हैं वहाँ पे, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस और भी अच्छे से कर सकते हो, वहाँ से प्रैक्टिस कर लेना वेबसाइट से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अभी दो नंबर दूसरा जो क्वेश्चन आएगा उसमें आएंगे आपको खालिस्तान, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। कार्बन की सबसे बाहरी कक्षाओं में खालिस्तान इलेक्ट्रॉन होते हैं, पता है चार होते हैं ना। सिरके में पाए जाने वाले अम्ल का नाम क्या है। इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे छह क्वेश्चन मिलेंगे और छह के छह आपको अटेम्प्ट करने हैं। इनमें जो है आपको पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना है, दूसरे क्वेश्चन का पहला लिखना है। जैसे इसमें चार इलेक्ट्रॉन है तो दूसरे का पहला हो गया, और इस तरीके से लिख के चार बस, ठीक है। चार इलेक्ट्रॉन तो इन्होंने खुद ही लिख रखा है तो चार लिखना। इस तरीके से आपको आंसर लिखने हैं, कहीं तुम पूरे का पूरा फिल इन the blank बनाते फिर वहां पे, तो इस तरीके से आपको टीचर पूरे नंबर दे देगा और आपका टाइम भी बचेगा लिखने के लिए। नेक्स्ट जो पोर्शन आएगा तीसरा, उसमें आएंगे सत्य और असत्य वाले। पुरुषों में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र होते हैं, नहीं होते, गलत है, एक्स वाई होता है ना, सबको याद होगा ये तो। इस तरीके से उत्तल लेंस को अपसारी लेंस भी कहते हैं। फूल पुष्प का नर जनन अंग पुंकेसर होता है। ये आपको बेसिक सी चीज़ें हैं, ये बेसिक कंसेप्ट जो आप पढ़ के आए हो उन्हीं के रिगार्डिंग आपसे पूछा जाएगा, फिर आपको बताना है बस सत्य है या फिर असत्य है, ठीक है। आपको उसमें इसमें भी ऐसे ही लिखना है, ये नहीं करना कि पूरा क्वेश्चन लिख रहे हो फिर सत्य असत्य कर रहे हो। पहला क्वेश्चन है सत्य, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है असत्य, ऐसे करके लिख देना, आराम से नंबर टीचर आपको दे देगा। छह नंबर में आएगा ये वाला पोर्शन। उसके बाद में सातवां फोर्थ क्वेश्चन जो आएगा उसमें छह नंबर के आएंगे, मिलान करने हैं एक दूसरे के साथ में। पांच, ये छठा ऑप्शन कहाँ गया इनका, अच्छा ये एक्स्ट्रा जो है इन्होंने देखो छह ऑप्शन दे रखे हैं, इधर की साइड थोड़े ज्यादा दे रखे हैं, तो इनको जो आपको मिलान करना है। जैसे नेत्र की सुस्पष्ट न्यूनतम दूरी वो है 25 सेंटीमीटर की है ना। ध्वनि प्रदूषण के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या है, ध्वनि प्रदूषण ये है 80 डेसिबल से 180 डिग्री किसके रिगार्डिंग है ये, चलो इस तरीके से आपको पढ़ना है। अजैव घटक जैसे वायु, मृदा, जल, इस तरीके से आपको मिलाने हैं, ठीक है। तो मिला के जो है आपको आंसर इनके कर देने हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे जो है हमें क्वेश्चन मिलेगा, इसमें आपको एक शब्द में या एक वाक्य में उत्तर देना होगा, यानी कि एक लाइन के अंदर आपका आंसर खत्म हो जाना चाहिए, ज्यादा बकवासबाजी इसमें नहीं करनी हमको। जीव के शरीर में पानी का अवशोषण कहाँ होता है, एक अंग होता है, है ना, उस अंग का नाम बताना बस सीधा आपको। मोटर की बैटरी से बहने वाली धारा कौन सी होती है, डीसी करंट होता है वो इंग्लिश में, तो हिंदी में पता नहीं क्या कहते हैं उसको।
विद्युत शक्ति का मात्रक लिखिए कि करंट का मात्रक क्या होता है वो बताना है। इस तरीके से आपको छोटे छोटे ये सिंपल वन वर्ड के आंसर है ज़्यादातर तो, और ये सारे आपको इस तरीके से अटेम्प्ट करने हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आएगा छह नंबर का क्वेश्चन, सॉरी सिक्स्थ क्वेश्चन, जो कि दो दो नंबर के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे आपके यहाँ से, और इन क्वेश्चन में आपको हर क्वेश्चन के साथ एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन देखने को मिलेगा हर एक के साथ में, तो उनको जो है आपको अटेम्प्ट करना है। कोई सा एक, दोनों मत करने बैठ जाना, सिर्फ एक करना है। तो जो भी है क्वेश्चन चाहो तो आप लिख सकते हो, क्वेश्चन लिखोगे तो इस तरीके से लिखना, प्रबल स्टार और डैश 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 करके कीजिए, तो ताकि एग्जामिनर जो है समझ जाए कि तुमने कौन से वाले क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो टीचर को भी चेक करते टाइम कि तुमने और वाला करा है या ऊपर वाला, तो उसको चेक कर लेना, उसको लिख लेना कि ये वाला क्वेश्चन का पूरा लिखना चाहो पूरा लिख सकते हो, वो आपकी मर्जी है। उसके बाद उसका उत्तर लिख देना है, आंसर लिख देना है, और फिर जो आपको आंसर बताना है। जैसे स्ट्रॉन्ग बेस दो एग्जाम्पल देने हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल का एक नंबर है, डेफिनेशन की एक नंबर है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है और इस तरीके से आपको क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। दो दो नंबर के जो है क्वेश्चन आएंगे, शुरू में मैंने दिखा दिए थे कहाँ से कहाँ तक आएंगे, तो इन सारे क्वेश्चनों में आपको अल्टरनेट क्वेश्चन मिलेगा देखने को। और हो सकता है, ध्यान रखना, हो सकता है ये जो मॉडल पेपर बोर्ड ने आपको दिया है इनमें से दो चार क्वेश्चन आपको फाइनल एग्जाम में भी देखने को मिले। बाकी आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर करोगे और साथ में जो है मॉडल पेपर और वेबसाइट पर मैंने जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह भी बना रखे थोड़े बहुत, तो वो अगर आप कर लेते हो, जो कि बुक्स के सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे आपको, बुक्स के जो पेजेस हैं वीडियो के लास्ट में मैं दिखा दूंगा विजिट करके, ताकि आप सॉल्यूशन की प्रैक्टिस नहीं कर पाओ कहाँ से करनी है। तो उस वहाँ से जो अगर प्रैक्टिस करोगे तो आपको जो है अच्छा स्कोर करने में हेल्प मिलेगी और बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में। अब जो है आगे बढ़ते हैं, दो दो नंबर के इसी तरीके से क्वेश्चन मिलते रहेंगे आपको सारे। अट्ठारहवें क्वेश्चन से आपके तीन नंबर के क्वेश्चन जो है स्टार्ट हो जाएंगे और उनमें भी सारे क्वेश्चंस में यहाँ पर देखो दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर जितने भी क्वेश्चन है सब में ऑप्शन मिलेगा, अल्टरनेट क्वेश्चन मिलेंगे देखने को, जो कि आपके लिए बेस्ट रहने वाला है एग्जाम में स्कोर करने के लिए। यहाँ पे जो है चार नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर का क्वेश्चन थोड़ा के लॉजिकल क्वेश्चन रहेगा। जैसे कि निशा के दांत में कई दिनों से दर्द हो रहा था, उसने अपने पिताजी से इस बारे में बताया तो वह दांत चिकित्सक के पास गया, मतलब अपनी कहानी बताएंगे ये क्या चक्कर है। उसके बाद आपसे ये क्वेश्चन पूछेंगे, दंत चिकित्सक ने जिस छोटे से विशेष उपकरण का उपयोग किया उसका नाम क्या था वो बता दो, है ना। तो इस तरीके से आपको जो है बेसिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो उनके जवाब आपको देने हैं, वो आपको पता होने चाहिए बस। इसमें भी आपको अल्टरनेट मिलेगा ताकि आप जो सा आसान लगे वो आप कर सकते हो। लास्ट में ये लास्ट क्वेश्चन है आपका और उसके बाद आपका जो पेपर है वो खत्म हो जाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा पेपर किस तरीके से आने वाला है। तेईस क्वेश्चन आएंगे, तेईसवां क्वेश्चन आपका जो है थोड़ा लॉजिकल टाइप का क्वेश्चन होगा, यानी कि आपको थोड़ा दिमाग लगाना होगा। बाकी क्वेश्चन आपको आपकी बुक से ही देखने को मिलेंगे। ये वाला आपकी बुक से आएगा, लेकिन आपने अगर अच्छे से पढ़ा होगा तभी आप इसको अटेम्प्ट कर पाओगे, नहीं तो आप थोड़ा कंफ्यूजन बेसिक लाइफ से रिगार्डिंग रहेगा ये, ऐसा नहीं है कि पता नहीं कहाँ से पूछ लेंगे, लाइफ रिगार्डिंग ये क्वेश्चन आपका रहेगा। चलो I hope समझ में आ गया होगा, डाउट क्लियर हो गए होंगे।
अगर पेपर का सॉल्यूशन की वीडियो भी देखनी है आपको तो कमेंट कर देना, हम सॉल्यूशन की वीडियो भी बना देंगे ताकि आपको और भी अच्छे से तैयारी हम करा सकें। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।